दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वफा आएगी। सरहद पर देश की हिफाजत कर रहे जवानों में देश के लिए कुछ ऐसा ही जज्बा होता है। आपको बता दें कि देश आज तिहत्तरवां सेना दिवस मना रहा है। इस दिन उन सभी जवानों को याद कर उन्हें सलामी दी जाती है जिन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। लेकिन क्या आप सब जानते हैं कि आखिर सेना दिवस क्यों मनाया जाता है? लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा के भारतीय थल सेना के शीर्षधर का पदभार ग्रहण करने के उपलक्ष्य में हर साल 15 जनवरी को भारत में इंडियन आर्मी डे यानी भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश आजाद हुआ, उस वक्त बंटवारे की वजह से देश में दंगे फसाद चल रहे थे। माहौल बहुत खराब था, जिस कारण देश की प्रशासनिक व्यवस्था चरमराई हुई थी। इन सभी समस्याओं को संभालने व नियंत्रित करने के लिए सेना को आगे आना पड़ा। बंटवारे के दौरान शांति बनाए रखने के उद्देश्य से एक विशेष सेना का गठन किया गया। 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को wing marshal K M Cariappa स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय सेना प्रमुख बने। ये पहली बार था जब आर्मी प्रमुख भारतीय मूल के एक व्यक्ति को बनाया गया। उनसे पहले ये पद जनरल रॉयस फ्रांसिस बूचर के पास था। भारतीय सेना में लगभग उस वक्त 2 लाख सैनिक थे। के एम करियप्पा पहले ऐसे अधिकारी थे जिन्हें मार्शल की उपाधि दी गई थी। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाक युद्ध में भारतीय सेना का नेतृत्व किया था। प्रत्येक वर्ष सेना दिवस के उपलक्ष्य में दिल्ली छावनी के करियप्पा परेड ग्राउंड में परेड निकाली जाती है, जिसकी सलामी थल सेना प्रमुख द्वारा ली जाती है। ये 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था कि सेना को अपना पहला भारतीय प्रमुख मिलिट्री परेड मिला था, जो कि सेना के विभिन्न मुख्यालयों में आयोजित की जाती है। आपको बता दें कि वर्तमान सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे ने सेना दिवस के अवसर पर सभी को शुभकामनाएं दी। बता दें कि प्रधानमंत्री ने भी ट्वीट कर सेना दिवस की बधाई दी। उन्होंने लिखा कि मां भारती की रक्षा में पल पल मुस्तैद देश के पराक्रमी सैनिकों और उनके परिजनों को सेना दिवस की हार्दिक बधाई। हमारी सेना सशक्त, साहसी और संकल्पबद्ध है, जिसने हमेशा देश का सिर गर्व से ऊंचा किया है। समस्त देशवासियों की ओर से भारतीय सेना को मेरा नमन। देश के रक्षा मंत्री ने भी इस अवसर पर ट्वीट करते हुए लिखा कि सेना दिवस के अवसर पर भारतीय सैनिकों तथा उनके परिजनों को हार्दिक शुभकामनाएं। देश भारतीय जवानों के अदम्य साहस, वीरता व त्याग को सलाम करता है।
भारत देश को उनकी निस्वार्थ सेवा पर गर्व है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भारतीय जवानों को बधाई देते हुए लिखा कि भारतीय सेना शौर्य और पराक्रम की प्रतीक है। देश के बहादुर सैनिकों के अदम्य साहस और बलिदान को नमन करता हूं। राष्ट्र के प्रति उनकी निस्वार्थ सेवा और समर्पण पर सभी देशवासियों को गर्व है। हमारे वीर जवानों, पूर्व सैनिकों और उनके परिवारों को थल सेना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आपको बता दें कि तिहत्तरवें भारतीय सेना दिवस के अवसर पर भारतीय सेना भारत के स्वर्णिम विजय उत्सव के उपलक्ष्य में एक मैराथन विजय रन का आयोजन किया है। इस अवसर पर हर साल की तरह दिल्ली के करियप्पा परेड ग्राउंड में जवानों द्वारा परेड की गई, जिसकी सलामी वर्तमान सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे द्वारा ली गई। सेवा परमो धर्मा को साकार करते हुए देश की सेवा में लीन वीर जवानों को सेना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.